नमस्कार किसान माईयों, किसान माईयों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाल हैं स्वाल कंपनी की स्टार माइट की इतना शक्ति वुशिष्टाओं के बारे में जियां किसानबाईयों बात करने वाले हैं स्टार माइट कीटनाशक के टेकनिकल के बारे में इसके साथ साथ बात करेंगे मोड ऑफ एक्शन की कौन सी मुख के फसलों पर हमें स्वाल कमपनी स्टार माइट कीटनाशक के जड़काव को रेकमेंड करती है बात करेंगे कौन- कुछ सी माइट्स को यह नियानतियत करता है क्या इसका हमें डूस देखने को मिलता है सारी विशिष्टाओं पर आपको डीटेल में जानकारी देंगी किसान भाईयों वीडियो एकदम छोटा होने वाला है वीडियो में आखरी तक ज़ूर बने रहें और सारी जानकारी हासिल करें बात कर लेते हैं स्वाइल कंपनी का जो स्टारमाइट की इतना शक है इसके टेकनिकल के बारे में तो किसान भाईयों इसमें हमें नया टेकनिकल देखनी को मिलता है जो की स्वाइल कंपनी द्वारा हमें स्टारमाइट की इतना शक में देखने को मिलता है वो है लेते हैं इसके mode of action के बारे में तो किसानवाईयों यह है एक contact insecticide है यानि की किसानवाईयों यह है एक spurs nasi कीतनाशक है बात करते हैं कौन-कौन सी मुख्य फसलों पर हमें स्वाल कंपनी स्टारमाइट कीतनाशक के छिड़काव को रेकमेंड करती है तो मुख्य रूप से आप इसका छिड़काव रोज एंड ग्रेप्स यानि की किसानवाईयों गुलाब और अंगूर जैसी फसलों पर इसका छिड़काव कर सकते हैं कोई भी दिकतर परिशानी हमें देखने को नहीं मिलती है किसानवाईयों बात कर लेते हैं कौन-कौन से कीटों को यह नियंतरित करता है तो किसानवाईयों यह तू स्पोर्टेड माईट के साथ सा जो अन्य प्रकार की माईट होती है यानि कि किसानवाईयों कहना चाहिए मुक्रूप से यह है मकडियों को हमारी गुलाब और अंगूर्टी फसलों पर नहीं अंतरित करके लगता है और काफी एफेक्टिव रेजल्ट भी हमाई स्टार माईट की इतने शक्ति देखने को मिलते हैं बात कर लेते हैं इसके डोस के बारे में तो किसान भाईयों इसका जो अनुमानेट डोस है 200 ml प्रती एकड़की दर से आप स्टार माईट की इतने शक्ति चलकाव अपने फसलों पर कर सकते हैं किसान भाईयों अनुमाने डोस में इसले कर रहा हूं क्योंकि फसलों की स्टेजिस के हिसाब से ही हमें दवाओं का डोस लेना चाहिए तो ध्यान में आपको ज़रूर ये रखना है जब भी आप दवा का परचेस कर रहे हैं तो दवा के बारे में जानकारी और डोस के बारे में कंसर्ड करना दुकानदार से ना भूलें तो किसान भाईयों आज की इस वीडियो में सरफ इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसी ही किसी जानकारी के साथ धन्यवाद